तो Samsung Neo My File अप्लिकेशन के लिए एक नया अपडेट जो है वो रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है अपने Samsung के डिवाइस के लिए तो अपडेट करने के लिए आपको Galaxy Store अप्लिकेशन को ओपन कर लेना है उसके बाद यहाँ पर मेन्यू पे क्लिक करना है अपडेट्स पे क्ल के लिए अपर 20.1.303.16 वर्जन हों तो करते हैं इसको अप्डेट और देखते हैं क्या क्याँ इंप्रूमेंट्स किया गया है इसने अपडेट के अंदर तो बीडियो और आज तक देखेगा और लाक कर आजए इस वीडियो लाइक पंचानमे लाइक आप लोग कम्प्लीट कर दिजिएगा साथ ही चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजिएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यूश और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर यह हो चुका है अपडेट और यहाँ पर वाट्स न्यू तो मेंस नहीं किया गया है कि क्या क्या इंप्रूमेंट्स क दिया गया है लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ फीचर्स यहाँ पर बताया गया है जैसे कि यू केन परफॉर्म अप्टू फाइव टास्क एट दर सेम टाइम मतलब कि आप एक समय पर पांच टास्क कर सकते हैं जैसे कॉपिंग और मुविंग फाइल यहाँ पर तो आप कॉपि कर सकते हैं मुफ कर सकते हैं फाइल को एक समय पर इसके अलाबा यहाँ पर यू केन रियस्टोर डिलेटेड फाइल फ्रॉम ट्रैस तो यहाँ पर जो है वह आप रियस्टोर कर सकते हैं जो आपने डिलेट किया फाइल फोटोस को इसके अलाबा यू केन कनेक to cloud storage as well as server storage cloud storage से आप connect कर सकते हैं इसके अलाबा यहाँ पर जब आप travel कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक notification शो होगा जिसके मदद से आप जो है वो अपने device के space को free कर सकते हैं इसके अलाबा और भी यहाँ पर features हैं basically यह एक important एप है service samsung के device के लिए तो जरूर से update कीजिए जो भी bugs और problems आ रहे हैं my files एप में वो fix किये गए हैं इस नए update के अंदर तो यही था आज के इस वीडियो में उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दिजेगा like चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो चैनल को कर दिजेगा subscribe मैं मिलता हूँ आप से next वीडियो में तब तक लिए जय हिंद वंदे मात्रम